Hello everyone, hope you all are doing well. आज मैं आई हूँ आप लोगों के साथ एक मिनी व्लॉग लेकर। मेरी फ्रेंड ने आना था मेरी तरफ, तो मैंने सोचा कि साथ साथ रिकॉर्ड भी कर लिया जाए, आपके साथ भी शेयर किया जाए। सुबह उठी, मैंने सबसे पहले अपने बालों पे ऑयलिंग की। मैंने यूज़ किए हैं चिल्तन प्योर के ऑयल्स, जिनका रिव्यू मैंने आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। रिव्यू देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल पर जाएं और वीडियो को लाजमी लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें और मेरे रिकमेंडेशन पे ऑयल लाजमी ख़रीदें। ऑयलिंग करने के बाद मैं किचन में आ गई। आके जो थोड़े से बर्तन पड़े थे मैंने वो वॉश किए, किचन को क्लीन किया और मैंने सब फिर सफाई करना शुरू कर दी, क्योंकि एज़ यूजुअल हमारी काम वाली जो थी वो छुट्टियों पर थी। फिर सफाई करने के बाद मैंने अच्छी तरह से सारा घर वगैरह जब क्लीन कर लिया तो फिर मैं किचन में खाना बनाने के लिए चली गई। मैं बना रही थी यहाँ पे बिरयानी, जिसकी रेसिपी मैंने आप सबके लिए रिकॉर्ड की है। बिरयानी बनाने के लिए मैं पानी पीने वाले जो दो ग्लास होते हैं वो मैंने बिरयानी के बनाए हैं। सबसे पहले मैंने हाफ़ कप ऑयल लिया, उसे गर्म किया है। उसके अंदर मैंने तकरीबन पाँच प्याज नौ दरमियाना साइज़ के लिए हैं, उन्हें कट किया है। कट करके गर्म ऑयल के अंदर मैंने डाला है। ठंडे ऑयल के अंदर आपने प्याज नहीं डालना है, ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करना है, फिर उसके अंदर प्याज ऐड करना। प्याज़ों को आपने अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। तकरीबन पाँच से दस मिनट के दरमियान ये फ्राई हो जाएंगे। जब प्याज ब्राउन हो जाए तो आपने फ्लेम ऑफ कर देना है और इन प्याज़ों को ब्लेंडर में डाल के अच्छी तरह से ब्लेंड करके एक थिक पेस्ट बना लेना है। पेस्ट जब तक बन रहा था मैंने चिकन लिया है, तकरीबन वन के जी चिकन था मेरे पास। इस चिकन को लेकर मैंने उसी घी के अंदर डाला है। उस घी के अंदर डाल के मैंने इसके ऊपर हल्का सा पानी डाला है और इसके ढक्कन देकर तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए रख दिया है। ये देखें अब हमारा जो चिकन है वो अच्छी तरह से अलग हो चुका है। चिकन हल्का हल्का फ्राई होने लग गया है। अब मैंने ढक्कन उठाया और नेशनल का बिरयानी मसाला तकरीबन मैंने दो चम्मच चिकन के ऊपर डाले हैं और अब मैं इसे अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। तकरीबन पाँच से दस मिनट तक इसे मैं फ्राई करूँगी ताकि चिकन जो है वो अच्छी तरह से पक जाए और एक अच्छा सा गोल्डन ब्राउन सा चिकन के ऊपर कलर आ जाए। हाँ, इसे फ्राई करते हुए ध्यान रखिएगा, अच्छी तरह से चम्मच चलाते रहिएगा ताकि जो मसाला हमने लगाया डाला है वो अच्छी तरह से सारे चिकन पर मिक्स हो जाए। इसे जब हल्का सा तकरीबन हाफ फ्राई हो जाए, इसके अंदर मैंने डाला है ज़रदा कलर, जो कि डार्क ऑरेंज कलर या डार्क येलो कलर में आता है। यह आप देख सकते हैं, ये मैंने तकरीबन एक चुटकी डाला है। इससे जो है वो हमारे चिकन का कलर बहुत प्यारा हो जाएगा। इसे डाल के अच्छी तरह से चिकन को फ्राई करें। यहाँ पे साथ साथ मैं अपने लिए नाश्ता बना रही थी। मैं बना रही थी दाल वाली रोटी, क्योंकि काम करते करते मुझे नाश्ते का याद ही नहीं रहा था। यहाँ पे फिर साथ साथ बिरयानी बन रही थी। बिरयानी का चिकन जब अच्छी तरह से फ्राई हो जाए तो इसे साइड पे निकाल लें। मैंने सिर्फ चिकन निकाल लिया और ग्राइंड किया हुआ जो हमारे पास प्याज का पेस्ट था मैंने वो डाल दिया है। दूसरी तरफ मैंने चावल बॉईल करने के लिए पानी रखा है। इसके अंदर मैंने एक बादियान का फूल, एक तेज़ कड़ी पत्ता और कुछ गरम मसाले डाले हैं, जिनकी डिटेल्स आपको इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। उन्हें डाल के मैंने बॉयल होने के लिए रख दिया। उसके साथ मैंने एक चम्मच नमक का डाला है। दूसरी तरफ जब मेरा प्याज हल्का सा भुन गया था उसके अंदर मैंने पाँच टमाटर लेकर उन्हें अच्छी तरह से ग्राइंड किया। ग्राइंड करके मैंने उसके अंदर डाल दिया है। साथ मैंने डाला है तकरीबन हाफ़ कप दही। अब मैं इसे अच्छी तरह से भून लूँगी। जब मसाला हल्का हल्का ऑयल छोड़ना शुरू कर देगा फिर मैं इसके अंदर बाकी मसाले वगैरह ऐड करूँगी। इसे आप लिड दे के भी रख सकते हैं ताकि आपका मसाला अच्छी तरह से जो है वो हीट के, अपनी हीट के अंदर ही बने। उससे जो है वो टेस्ट ज़्यादा उभर के आता है आपके खाने का। ऑफ़ कैमरा मैंने इसके अंदर जो है वो इमली और आलू बुखारा डाला था थोड़ा सा, जो कि मैं आपको दिखा रही हूँ। इसके बाद फिर मैंने डाला है लहसुन अदरक का पेस्ट। इसे आप स्टार्टिंग में भी ऐड कर सकते हैं, इसे आप यहाँ पे भी ऐड कर सकते हैं। मुझे लहसुन अदरक का थोड़ा खड़ा खड़ा टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैं मोस्टली इसे बाद में ऐड करती हूँ। इसको लहसुन अदरक को डाल के इसका थोड़ा सा पानी सुखाएंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच नमक का डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च डाली है, आधा चम्मच हल्दी डाली है और इसके अलावा मैं यहाँ पे ऐड करूँगी गरम मसाले, जिनमें कड़ी पत्ता, बादियान का फूल, तेज़पात, लौंग, इलायची, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और उसके अलावा एक चम्मच भर के ज़ीरे का मैंने डाला है। मैंने यहाँ पे साबुत ज़ीरा डाला है और साबुत धनिया नहीं डाला। इसके बाद मैंने इसको अच्छी तरह से भून लिया है। अच्छी तरह से भूनने के बाद मैंने इसके अंदर जो बचा हुआ हमारा नेशनल का पैकेट था वो सारा ऐड कर दिया है और इसको अब हम दोबारा से अच्छी तरह से भून लेंगे। जब मसाला हमारा घी छोड़ने लग जाएगा तब हम इसके अंदर अब चिकन ऐड कर देंगे। यहाँ पे मेरे मसाले ने घी छोड़ दिया था, मैंने चिकन ऐड करके उसमें ज़रा सा पानी डाला है, उसे दोबारा से भूनने के लिए रख दिया है। यहाँ पे अब मैंने इसके अंदर डाला हुआ है पिसा हुआ गरम मसाला तकरीबन एक टेबल स्पून। इसे डाल के हम अच्छी तरह से अपने मसाले को दोबारा से भूनेंगे। जब मसाला हमारा फुल तैयार हो जाएगा, अपना रंग थोड़ा सा चेंज कर लेगा, घी छोड़ देगा, तो फिर हम इसको चूल्हा बंद कर देंगे। दूसरी तरफ मेरे चावल बॉयल हो गए थे। चावलों के ऊपर से ये जो झाग आती है ये लाजमी उतार लिया करें। इसमें जो फैट्स वगैरह होते हैं चावल के या कुछ भी केमिकल्स वगैरह होते हैं वो सारे निकल जाते हैं। यहाँ से मैंने झाग उतार लिया, चावलों को स्टेन कर लिया है। मसाला मैंने उसी देगची में रहने दिया, उसके ऊपर मैंने बॉईल किए हुए चावल डाले हैं और ऊपर से ज़रदा कलर डाला है। ज़रदा कलर मैंने ड्राई फॉर्म में ही डाला है, आप इसे लिक्विड फॉर्म में भी डाल सकते हैं, ड्राई फॉर्म में भी डाल सकते हैं, आपकी अपनी मर्ज़ी है। उसके बाद मैंने इसके ऊपर तकरीबन हाफ़ कप दूध डाला है। इससे बहुत अच्छा जूसी जूसी सा टेस्ट आता है चावलों का, बहुत मज़े का लगता है। आप इसी दूध को फूड कलर के साथ मिक्स करके भी डाल सकते हैं, अलहदा भी डाल सकते हैं। इसके बाद जो सबसे मेन इंग्रेडिएंट होता है, जो बिरयानी की जान होता है, जिससे सबसे मज़ेदार टेस्ट आता है, वो होता है देसी घी। दम देने से पहले इसके ऊपर तकरीबन मैं दो से ढाई चम्मच जो होते हैं देसी घी डालती हूँ। इसके बाद फिर तकरीबन पैंतीस से चालीस मिनट के लिए हम लो फ्लेम पर दम लगा देंगे बिरयानी को।
दम लगाने के बाद हमारा दम खुल पैंतीस मिनट गुजर गए हैं, मैंने दम खोल लिया है और हमारी खूबसूरत लजीज बिरयानी तैयार है। अभी तक मेरी दोस्त नहीं आई थी, ना उसके आने का टाइम हुआ था। मैंने सोचा एक क्विक मीठा बना लिया जाए। मैंने क्विक मीठे में बनाई सवैयाँ सवैयों पास्ता सवैयों को बॉयल किया, उन्हें घी में फ्राई किया, उसके अंदर मलाई और चीनी डाली और उन्हें तकरीबन तीन से पाँच मिनट तक पका लिया। जब वो अच्छी तरह से पक गई, उसके अंदर फिर मैंने किशमिश डाली और किशमिश डाल के मैंने और दो मिनट के लिए भून लिया। भूनने के बाद मैंने इसके अंदर जो भी ड्राई फ्रूट्स वगैरह या जो भी चीज़ें डालनी थी इंग्रेडिएंट्स डेकोरेशन के लिए वो मैंने ऐड किए, उन्हें बॉल में निकाल लिया और सर्विंग के लिए मेरी सवैयाँ बिल्कुल तैयार थी। इसके बाद मैं जाई गई जाके ख़ुद थोड़ा सा रेडी हुई, जो कि मैंने ऑफ कैमरा रेडी हुई, रिकॉर्ड नहीं कर सकी। इसके बाद मेरी दोस्त आ गई थी। उसके बाद फिर हम मैंने खाना सर्व किया, हम लोगों ने खाना खाया, कुछ देर बातें की, चाय शाय पी। मैं यहाँ पे चाय बना रही थी और हम लोग साथ साथ बातें कर रही थी, जो कि मैं रिकॉर्ड नहीं कर सकी। उसके बाद फिर मेरी फ्रेंड मेरे लिए आते हुए केक लेकर आई थी, जो कि हमने चाय के साथ कट किया और इन्जॉय किया। अगर आपको मेरा मिनी व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन पर लास्ट में क्लिक कीजिएगा। Thank you so much. खुदा हाफ़िज़।